अगर हमें कोई cyclic group दे रखा है किसी भी order का और हमसे पूछा जाता है कि उसके कितने generator होंगे तो उस problem को करने के लिए आप euler 5 function का use करेंगे तो जैसे कि हमें set दे रखा था a belongs to g वो g के elements जो generator बनते हैं group g के लिए इसके हमें एक तरह से cardinality बतानी है कितने elements होंगे हम use करेंगे euler 5 function इसमें put करेंगे 10 इसको हम लिख सकते हैं 52 into 55 52 की value 1 और अगर prime होता है तो एक कम कर देते हैं option b यहाँ पर correct होगा एक क là ड्यों एक का एक पर देफिंगा